दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करेंगे एक बड़ी अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है TGT PGT भर्ती को लेकर। इसके अलावा अगर बात की जाए प्राथमिक शिक्षक भर्ती के बारे में, साथ ही AIDED JUNIOR को लेकर एक एक करके सारी जानकारी आप सभी को दी जाएगी। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि online Adda for study channel के माध्यम से हमेशा आप सभी को रियल एंड ऑथेंटिक जानकारी सबसे पहले मिलती रहे। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और शुरुआत करेंगे सबसे पहली अपडेट के बारे में। TGT PGT भर्ती को लेकर एक बड़ा झटका लगता हुआ दिखाई दे रहा है। असल में मामला क्या है थोड़ा डिटेल में आप सभी को बताया जाएगा। इसके अलावा TGT PGT भर्ती के अंदर इस भर्ती में भी कहीं ना कहीं तदस्थ शिक्षकों का जो हाथ है वो आपको देखने के लिए मिल रहा है, जिससे कहीं ना कहीं जो वर्तमान बीएड अभ्यर्थी हैं उनको यहाँ पर बड़ा नुकसान झेलना पड़ रहा है। तदस्थ शिक्षकों को निकाले जाने को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने 26 अगस्त 2020 को एक आदेश जारी किया था, जिसमें कहा था कि चयन बोर्ड के माध्यम से जो अभ्यर्थी चयनित होंगे उन्हीं को माध्यमिक विद्यालय में पढ़ाने लिखाने पर रखा जाएगा। बाकी कोई भी प्रबंध तंत्र के माध्यम से अगर भर्तियां हुई हैं तो उनको यहाँ से भर्तियों को रद्द माना जाएगा। अब ये तो बात सुप्रीम कोर्ट की थी। अब ये आदेश तो सुप्रीम कोर्ट ने 2020 में दिया था। चयन बोर्ड ने 2021 में एक नई भर्ती निकाल दी TGT PGT की। उसके अंदर आप सभी जानते हैं कि यहाँ पे अभ्यर्थियों के 15,000 पद देखने के लिए मिले। वहां पर भी बात की गई कि जो तदस्थ शिक्षक आवेदन करेंगे उन सभी के पदों को जोड़ लिया जाएगा। दुर्भाग्य ये था कि सिर्फ 10 से 12 तदस्थ शिक्षकों ने आवेदन किया था, लेकिन अच्छी बात यह थी कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि अगर वो आवेदन करते हैं, पास होते हैं, फेल होते हैं, फर्क नहीं पड़ता है, या फिर आवेदन नहीं भी करते हैं, उन सभी के पदों को यहाँ से जोड़ा जाएगा। उसी के आधार पर कई जिलों के माध्यम से तदस्थ शिक्षकों के वेतन रोके जाने को लेकर आदेश जारी किए गए थे। दो दिन पहले मैंने आप सभी को अयोध्या के बारे में जानकारी दिखाई थी, जहां पर तदस्थ शिक्षकों का कहना था, मतलब अयोध्या की जो डीआईओएस है उनकी तरफ से कहा गया था कि ऐसे तदस्थ शिक्षक जो कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार यहाँ से नियुक्त नियुक्त किए गए थे, उनकी नियुक्तियां रद्द मानी जाती हैं और वह इस पद पर रहने के लिए योग्य नहीं है।
और साथ
साथ ही उन्होंने अपने आदेश में यह भी जानकारी दी थी कि जो तदस्थ शिक्षक हैं उनको यहाँ से किसी प्रकार का कोई भी जो वेतन है वो नहीं दिया जाएगा। तो ऐसे में ये आदेश जो जारी हुआ था वो अयोध्या से था। अयोध्या का आदेश आ जाने के दो दिन बाद ही कल देर रात को मैंने एक वीडियो बनाया था, उसमें आपको जौनपुर का भी आदेश दिखाया था और जौनपुर के अंदर भी यही बात की गई थी, जहां पे सुप्रीम कोर्ट का आदेश का जिक्र करते हुए इस बात को समझाया गया कि भाई TGT PGT भर्ती के अंदर ऐसे अभ्यर्थी जो कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार तदस्थ शिक्षक नियुक्ति हुए थे उनकी नियुक्तियों को रद्द माना जाए। लेकिन सडनली आज की तारीख में एक बड़ा झटका लगा TGT PGT वाले छात्रों के लिए, क्योंकि अगर बात की जाए कार्यालय जिला विद्यालय निरीक्षक अयोध्या के माध्यम से 29/6/2022 को एक और नया नोटिफिकेशन जारी होता है, जिसमें उनका कहना है कि इस कार्यालय की तरफ से 27/6/2020 को जारी आदेश को, माफ कीजिए 2022 के जारी आदेश जो कि तदस्थ शिक्षकों के संबंध में निर्गत किया गया था, उसको या तो शासन आदेश या फिर निदेशालय स्तर से कोई अगर आदेश प्राप्त होने तक निरस्त किया जाता है। मतलब ये है कि तदस्थ शिक्षकों के वेतन को लेकर, इसके अलावा उनको पद से हटाए जाने को लेकर जो 27 तारीख को जौनपुर से आदेश आए थे, अयोध्या से आदेश आए थे, अब उनको यहाँ से निरस्त कर दिया गया है आज की तारीख में। और ये बड़ा झटका इसलिए भी है क्योंकि TGT PGT भर्ती के अंदर बाईस हज़ार सीटें जोड़े जाने की मांग की जा रही थी। इसी बीच कहीं ना कहीं छात्रों को उम्मीद थी कि यहाँ पे जिला विद्यालय निरीक्षकों की तरफ से कार्य किया जाएगा तो आगामी समय के अंदर सरकार पर दबाव बनेगा, लेकिन सरकार की तरफ से कोई जवाब ना आने के चलते तदस्थ शिक्षकों के दबाव में आकर जिला विद्यालय निरीक्षकों के माध्यम से यहाँ पे TGT PGT भर्ती के अंदर बाईस हज़ार तदस्थ शिक्षकों के दोबारा जो आदेश हैं वो रद्द कर दिए गए हैं। अब सारा का सारा जो मामला है वो सुप्रीम कोर्ट और इसके अलावा मुख्यमंत्री योगी के सामने है। अगर CM योगी या फिर शासन की तरफ से आदेश जारी हो जाए तभी TGT PGT के अंदर सीटें जुड़ेंगी, अन्यथा की स्थिति के अंदर मामला काफ़ी ज़्यादा बढ़ता जा रहा है क्योंकि बार बार आदेश जारी हो रहे हैं और बार बार उन सभी आदेशों को रद्द किया जा रहा है। ये बात हो जाती है TGT PGT भर्ती को लेकर बाईस हज़ार सीटों के बारे में। लेकिन वही दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट को लेकर जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश में आने वाली नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर। जैसा कि आप जानते हैं कि नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती के लिए हाल ही में डाटा मांगा गया था और उस डाटा को लेकर जो कहीं की जानकारी वो बेसिक शिक्षा विभाग के पास आ चुकी है। कई जिलों के अंदर बड़ी बड़ी संख्या में पद खाली हैं। कई बीएसए का कहना है कि हमारे यहाँ नौ हज़ार पद खाली हैं, आठ हज़ार पद खाली हैं, सत्रह हज़ार पद खाली हैं, दो हज़ार पद खाली हैं। और इस बात को समझा जाए तो प्रदेश के अंदर डेढ़ से दो लाख पद यहाँ पे खाली पड़े हुए हैं। लेकिन नई भर्ती के नाम कहीं ना कहीं सरकार अभी कुछ भी लेती हुई दिखाई नहीं दे रही है क्योंकि यहाँ पे लगातार समय बीतता जा रहा है। उसी के क्रम में अगर बात की जाए नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती के लिए एक बार फिर से CM योगी से मुलाकात करने का प्रयास किया जा रहा है, जहां पे अभ्यर्थियों की तरफ से CM योगी से मुलाकात करके बेसिक शिक्षा मंत्री जी को निर्देशित कराए जाने की मांग की जा रही है, जिससे कि नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का जो विज्ञापन है वो जारी किया जाए। यहाँ पे अभ्यर्थियों के माध्यम से, जैसा कि आप सभी इमेजेस के माध्यम से देख सकते हैं, उन्होंने ट्वीट करके भी जानकारी दी है कि आपसे मुलाकात करने के लिए CM योगी चार साल से भटकते हुए दिखाई दे रहे हैं अभ्यर्थी, लेकिन आपसे सफल मुलाकात नहीं हो पा रही है। बस आपसे एक छोटी सी प्रार्थना है कि बेसिक के अंदर प्राथमिक शिक्षक भर्ती विज्ञापन निकालने के लिए शिक्षा मंत्री संदीप सिंह जी को आदेशित करें, जिससे कि उत्तर प्रदेश के अंदर 22 से 23 लाख जो अभ्यर्थी नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का इंतजार कर रहे हैं उनका यहाँ से जो इंतजार है वो समाप्त हो जाए। हालांकि अभ्यर्थी अभी इस मामले को लेकर लगातार प्रयास कर रहे हैं, CM योगी से मुलाकात करके इस मुद्दे पर कहीं ना कहीं अपनी राय रखने का प्रयास करेंगे। अगर सीएम की तरफ से समय दे दिया जाता है तो अभ्यर्थियों की तरफ से नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती विज्ञापन जारी करने की जो मांग है वो यहाँ से तेजी से उठाई जाएगी। लेकिन वही दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती को लेकर। AIDED JUNIOR के बारे में आप जानते हैं कि जब परिणाम जारी हुआ था उसके बाद नियुक्ति का इंतजार था।
सडनली ये मामला ठंडे बस्ते में चला गया यूपी टीजीटी का पेपर लीक हो जाने के चलते। फिर यहाँ पर नए सचिव आ गए पीएनपी के अंदर। पीएनपी के नए सचिव आए तो परिणाम को लेकर बहुत सारी समस्याएं देखने के लिए मिली। कभी चाबी नहीं मिली तो कभी कुछ और नहीं मिला। बाद में कुछ अभ्यर्थियों ने आरोप लगा दिया कि उनके यहाँ पे मार्क्स के साथ में हेराफेरी देखने के लिए मिली है। मामला कोर्ट में गया तो कोर्ट में जाकर सुनवाई हुई और वहाँ से आदेश दिया गया कि AIDED JUNIOR के परिणाम को लेकर जो भिन्नता पाई गई है उसकी जांच की जाए। जांच में कमेटी ने रिपोर्ट में बता दिया कि लगभग 500 में से एक सौ सैंतीस ऐसे अभ्यर्थी जिनके मार्क्स में भिन्नता है, कम या ज़्यादा हुए हैं, ज़्यादातर कम से मतलब ज़्यादा से कम कर दिए गए हैं। वजह क्या थी वो तो नहीं बताई गई। इन्हीं तमाम मुद्दों को लेकर अब AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती का संशोधित परिणाम जारी होगा। पीएनपी की माने तो AIDED JUNIOR के परिणाम को लेकर सारी तैयारियां कर ली गई हैं और कभी भी इसका जो परिणाम है वो घोषित कर दिया जाएगा। मैंने आपको पहले ही बताया कि जुलाई के अंत में 100% AIDED JUNIOR, माफ़ कीजिए, जुलाई के स्टार्टिंग में पहले सप्ताह के अंदर AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती का जो परिणाम है वो घोषित हो जाएगा, अगर अधिकारियों की बातों बिलीव किया जाए तो, क्योंकि ये जानकारी मैंने आपको पहले ही दे रखी है। लेकिन यहाँ पे एक सबसे बड़ा सवाल ये भी था, क्योंकि बीच में जानकारी मिली थी कि AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती के अंदर 6000 सीटें जुड़ने वाली हैं। कुछ अभ्यर्थियों के माध्यम से सोशल मीडिया पे ऐसी जानकारियाँ भी दी गई थी कि AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती के अंदर पद बढ़ेंगे और ये पद बढ़कर 6000 हो जाएंगे। तो क्या सच में 6000 पदों पर AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती होगी? आज इसी को लेकर बेसिक की अगर, अगर बात की जाए, कई बड़े अधिकारियों से जानकारी लेने का प्रयास किया गया शिक्षा निदेशालय जाकर कि क्या सच में AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती के अंदर बढ़ोतरी देखी गई है। तो यहाँ पे उनके माध्यम से दो जवाब दिए गए। पहला तो ये था कि लगातार रूटीन में जो विद्यालयों के अंदर एडमिशन्स होती हैं उसमें बढ़ोतरी होती है और जब बढ़ोतरी होती है तो शिक्षकों की आवश्यकताएं बढ़ती है। चूँकि AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती दो साल डेढ़ साल पहले निकाली गई थी तो यहाँ पे पदों की संख्या तो बढ़ी है, लेकिन ये बात आप सभी के लिए गलत है कि यहाँ पे पदों की संख्या बढ़ने वाली है। उन्होंने ये कहा कि पद बढ़ाने और न बढ़ाने को लेकर हमारे हाथ में कुछ भी नहीं है, अगर पद बढ़ाए जाते हैं तो वो शासन की ओर से हैं और AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती को लेकर पद बढ़ाए जाने का कोई भी यहाँ से कहने की जो प्रावधान शासन के माध्यम से उनके पास नहीं भेजा गया है। उन्होंने इस बात को भी साफ किया कि यहाँ से जो पदों की संख्या होगी वो अठारह सौ चौरानवे होगी, क्योंकि बेसिक शिक्षा की अगर बात की जाए अधिकारियों का कहना है कि उनकी तरफ से जो शासन ने निर्देश दिए थे वो अठारह सौ चौरानवे पदों पर भर्ती कराने को लेकर थे पीएनपी को, और उसी के आधार पर आपकी जो भर्ती है वो करवाई जा रही है। अधिकारियों की माने तो एक लाइन में बात यह है कि 6000 पदों को लेकर जो जानकारी पहले निकली थी अभी उसको लेकर अधिकारियों ने पूरे तरीके से नकार दिया है। उनका कहना है कि सरकार अभी सिर्फ अठारह सौ चौरानवे पदों के सापेक्ष ही भर्ती करने वाली है, जो जानकारी अधिकारियों के माध्यम से दी गई है। क्योंकि बेसिक के अधिकारी के अंदर किसी के पास ऐसा अधिकार नहीं है कि पदों की संख्या को बढ़ा दे, ऐसा मैं नहीं, ऐसा कहना है अधिकारियों का। जो जानकारी मैंने मांगी उन्होंने इस बात की जानकारी मुझे दी है। बाकी इसके अलावा कोई और अपडेट होगी तो मैं आप सभी को अवश्य दे दूंगा।
वहीं अगर बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है पीईटी के अंदर, हाल ही में पीईटी का नोटिफिकेशन जारी हो गया है। बहुत सारे अभ्यर्थियों के मन में एक बार फिर से सवाल आने शुरू हो गए कि अब जो नया पीईटी जारी किया गया क्या इसके अंदर भी कोई कट ऑफ लगाई जाएगी, क्योंकि पिछली बार छात्रों ने बहुत मांग की थी कि पीईटी के अंदर पचपन साठ की कट ऑफ लगा दी जाए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। आयोग ने कहा कि हम आपके बनाए नियमों से नहीं चलेंगे। बाद में पंद्रह गुना के आधार पर अभ्यर्थियों को शॉर्टलिस्ट करना शुरू कर दिया गया और दो भर्तियों के अंदर कर भी दिया, एएनएम, इसके अलावा अगर बात की जाए लेखपाल और यूडीएलडीए। तो ऐसे ही अगर बात की जाए इस बार को लेकर, अभी आयोग इस मुद्दे को लेकर कुछ भी बोलने के लिए तैयार नहीं है और संभावना बहुत ज़्यादा है कि अब यहाँ से पीईटी में कोई फिक्स कट ऑफ नहीं लगाई जाएगी, क्योंकि जब पिछली बार नहीं हुआ तो इस बार भी होने की संभावना नहीं है। इस बात को भूलकर आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लाने का प्रयास करें। अगर पीईटी की कट ऑफ के बारे में कोई आयोग की तरफ से जानकारी मिलती है तो मैं आपको दूंगा, लेकिन वर्तमान में अभी इस प्रकार का कोई भी यहाँ पर प्रस्ताव मौजूद नहीं है और ना ही शासन की तरफ से, ना ही अगर बात की जाए आयोग के माध्यम से ऐसी कोई जानकारी दी जा रही है। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें।